ABP Ganga, अयोध्या।
और सिर्फ बाहर से ही नहीं, अयोध्या रेलवे स्टेशन अंदर से भी इतना खूबसूरत है। इन नए रेलवे स्टेशन के अंदर का नजारा बिल्कुल हाईटेक है। शैलेश अरोड़ा की एक और एक्सक्लूसिव रिपोर्ट देखिए।
राम मंदिर के तर्ज पर तैयार हो रहा अयोध्या का रेलवे स्टेशन अंदर से कैसा दिखता है उसकी तस्वीर भी आप यहां से देख सकते हैं कि किस तरह से जो हमने आपको भी काम दिखाया कि किस तरह से बिल्डिंग बाहर से नजर आती है। अगर आप अंदर झलक मारेंगे तो बहुत ही खूबसूरत ये बिल्डिंग तैयार की जा रही है पूरी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा शीशे से काम किया गया है। अंदर की अगर आप झलक देखें तो जो पिलर्स हैं उनको भी टाइल से कवर किया गया है यहाँ पर। और अंदर अगर आप देखेंगे तो जो पार्टीशंस थे वो तैयार हो चुके हैं। काम जो है वो लगभग आप कह सकते हैं पूरा होने को है। बेहतरीन क्वालिटी की टाइल्स का, मार्बल का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। और ये आप देख सकते हैं ये पूरी बिल्डिंग है जो रेलवे स्टेशन का हम कह सकते हैं एक्सटेंशन है, जो एक्सपेंशन है वो तैयार किया जा रहा है। और यहाँ पर भी आप देखें ये एक्सलेटर्स हैं, यानी जो यात्री होंगे उनकी सुविधा के लिए ये एक्सलेटर्स लगाए गए हैं जिस पर इलेक्ट्रॉनिक आसानी से लोग जा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर लिफ्ट की सुविधा उपलब्ध होगी। आप देखें ये पूरा जो परिसर है अपने आप में किसी मॉल से कम नहीं लगता। यानी ये रेलवे स्टेशन जब हम बाहर से देखते हैं तो राम मंदिर की झलक नज़र आती है और जब हम अंदर से इस रेलवे स्टेशन को देखते हैं तो एक मॉल की तरह, किसी भव्य शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की तरह आप इसे देख सकते हैं। बड़े बड़े शहरों में इस तरह के आप देखेंगे तो दिखने इस तरह का नज़ारा आपको रेलवे स्टेशन का नहीं दिखेगा, लेकिन ये अयोध्या का रामनगरी का रेलवे स्टेशन है जो विश्व स्तरीय बनाया जा रहा है। और यही वजह है कि इस रेलवे स्टेशन को जब आप देखते हैं तो किसी इंटरनेशनल रेलवे स्टेशन जैसा ही आपको नज़ारा यहाँ का दिखेगा। आप देख सकते हैं ये हम ग्राउंड फ्लोर पर खड़े हैं और इसके ऊपर 1, 2 ये फ्लोर है, तीसरा फ्लोर उसके ऊपर जहाँ पर ये शेड से पूरा कवर किया गया है। आगे चलते हैं, इस रेलवे स्टेशन की तस्वीर आपको दिखाएं। एक्सलेटर्स जो है ये पूरी तरह से यहाँ पर लग चुके हैं। बहुत जल्द ये फंक्शनल भी होंगे। जब ये समर्पित किया जाएगा जनता को, यानी यात्रियों के लिए जब इसे शुरू किया जाएगा तो ये एक्सलेटर्स जो हैं वो चलते हुए नजर आएंगे। तो आप देख सकते हैं ये तस्वीर। आगे की तरफ चलते हैं, इस रेलवे स्टेशन के जो डोर्स हैं जहां से हमने अभी प्रवेश किया उनकी बात करें तो शीशे के यहाँ पर गेट दिए गए हैं। यानी हर वो चीज़ जो एक तरह से आप कह सकते हैं एक किसी मॉल में नज़र आती है वैसी ही तस्वीर हो। यहाँ पर भी देखिए कि बाहर भी जिस आपने बताया कि दिन रात लोग काम कर रहे हैं, उसी तरह से इस रेलवे स्टेशन के अंदर भी आप देखिए मजदूर जो हैं वो लगे हुए हैं, काम चल रहा है और काफ़ी भव्य ये रेलवे स्टेशन तैयार किया जा रहा है। वजह जो हमने पहले भी जिक्र किया कि यहाँ पर जब राम मंदिर का निर्माण पूरा हो जाएगा तो उसके बाद ये मानकर चलिए कि यहाँ पर जो यात्रियों की संख्या होगी उसमें कई गुना का इजाफा होगा। तो यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखकर इस पूरे भव्य रेलवे स्टेशन को तैयार किया जा रहा है। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga.